थार रेगिस्तान में भैरूजी को एक प्रमुख देवता के रूप में पूजा जाता है। ये मुख्यतः क्षेत्रपाल के रूप में पूजे जाते हैं, किंतु उनके कई स्वरूपों की पूजा होती है, जिनमें काला भैरू, गोरा भैरू, त्रिकाल भैरव, बटुक भैरव आदि अलग अलग नामों से पुकारा जाता है। थार रेगिस्तान के मध्य में स्थित प्राचीन कालीन किराडू मंदिर समूह से बटुक भैरव के निर्वस्त्र स्वरूप की एक प्रतिमा मिली है। यह स्थानक द्विभंग मुद्रा में है। बटुक भैरव की चार भुजाएं प्रदर्शित की गई हैं। दक्षिण अधोकर में खड्ग है, जबकि दक्षिण ऊर्ध्वकर में आयुध स्पष्ट नहीं है। वाम ऊर्ध्वकर में एक कपाल है तथा वाम अधोकर में एक नरमुंड के केश पकड़े हुए हैं। भैरव के सिर पर मुकुट है तथा मुख के भाव उग्र हैं। आंखें बड़ी बड़ी, भौहें तनी हुई, कानों में कुंडल, गले एवं कमर पर सर्पमालाओं का अंकन किया गया है। भैरव देव के बाएं पांव के पास नरमुंड का भक्षण करने के लिए दो पांव पर खड़े हुए और ऊपर की ओर मुंह किए हुए श्वान का अंकन किया गया है। किराडू मंदिर समूह में ही सोमेश्वर मंदिर के दक्षिण दिशा की बाह्य भित्ति पर त्रिपाद भैरव का अंकन किया गया है। यह भैरव त्रिभंग मुद्रा में स्थानक एवं स्त्री रूप में प्रदर्शित किया गया है, जिसमें भैरव की तीन टांगें तथा चार भुजाएं दिखाई गई हैं। वाम ऊर्ध्व हाथ में अग्नि है तथा शेष तीनों कर खंडित हैं। पांवों के पास एक प्रेत लेटा हुआ है। किराडू के मंदिर समूह से कुछ दूरी पर स्थित पहाड़ों में सचियाय माता का एक प्राचीन मंदिर है, जिसके मूल गंभारे में एक गवाक्ष में एक अश्वारोही की प्रतिमा है तथा पीछे की ओर एक महिला की खड़ी प्रतिमा है। इस अश्वारोही को त्रिकाल भैरव कहा जाता है, जिसके नीचे ईस्वी चौदह सौ उनसठ का एक शिलालेख अंकित है। जोधपुर के निकट Mandore उद्यान में देवताओं की साल के पास काले भैरू, गोरे भैरू और विनायक की मूर्तियां स्थापित हैं। ये तीनों प्रतिमाएं विशाल चट्टान पर उत्कीर्ण हैं। ये महाराजा अजीत सिंह जी के समय की हैं। बाईं ओर काला भैरू तथा दाहिनी ओर गोरा भैरू विराजमान हैं, जिन पर चंवर ढुलाती हुई महिलाएं उत्कीर्ण की गई हैं। इन दोनों के बीच में गणेश जी विराजमान हैं। दोनों भैरू देवी के गण माने जाते हैं। दोनों प्रतिमाएं चतुर्भुजी हैं। इनके हाथों में कटार, त्रिशूल, डमरू तथा खप्पर हैं। इनके सिर पर छत्र बने हैं। पैरों के पास भैरू जी का वाहन श्वान भी उपस्थित है। गोरे भैरू के सिर पर सामान्य मुकुट है, जबकि काले भैरू का मुकुट शेषनाग आकृति में है।
गोरे भैरू को मावा, मखाने, चिरौंजी आदि मिष्ठान के भोग लगते हैं, जबकि काले भैरू अघोर परंपरा के जान पड़ते हैं। उन्हें मांस तथा मदिरा का भी भोग लगता है। काले भैरू के तथा गोरे भैरू के बीच में गणेश जी विराजमान हैं। उनके एक हाथ में लड्डू, दूसरे में कमल, तीसरे में तलवार तथा चौथे में परशु है। उनके दोनों तरफ रिद्धि सिद्धि बैठी हैं। गणेश जी के गले में विषधर लिपटे हैं, किंतु पैरों के पास गणेश जी के वाहन मूषक निर्भय होकर बैठे हैं। विवाह के बाद नवदंपति यहाँ जात देने आते हैं, जिनके साथ थाली एवं ढोल बजाते हुए उनके परिजन भी आते हैं। दूल्हा दुल्हन दोनों भैरू प्रतिमाओं के सामने बैठकर सुखी दाम्पत्य जीवन की कामना करते हैं। दुल्हन थाली और ढोल की थाप पर नृत्य करके भैरू देवता को प्रसन्न करती है ताकि उसका सुहाग बना रहे। भैरू जी के स्थान पर मेजाल का भी आयोजन किया जाता है। इसमें गेहूं तथा चने की घुघरी बनाकर थाली ढोल के संगीत के बीच आकाश की ओर उछाली जाती है। संतान प्राप्ति के लिए भैरू जी के सामने आगिनी उत्सव का भी आयोजन किया जाता है। इसमें लापसी बनाकर भैरू जी को भोग लगाया जाता है। यह प्रसाद यहीं बांट दिया जाता है, घर नहीं ले जाया जाता। बालक पैदा होने के बाद उसका झड़ूला भी यहीं उतरवाया जाता है। प्रतिवर्ष भाद्रपद तथा पौष माह की अमावस्याओं पर नगर के समस्त फूल विक्रेता फूल मंडली का आयोजन करते हैं। इस दिन कोई भी फूल विक्रेता फूल नहीं बेचता और फूलों के सारे टोकरे भैरव जी की मूर्तियों को अर्पित किए जाते हैं। वर्ष में एक बार भागा करने की प्रथा है। इस दिन दोनों प्रतिमाओं को नहलाकर साफ किया जाता है तथा तेल, सिंदूर और माली पन्ना चढ़ाया जाता है। इस स्थान के पास ही भैरव बावड़ी है। इस प्रकार रेगिस्तान के अन्य स्थानों में भी भैरव जी के अलग-अलग स्वरूप की प्रतिमाएं विराजमान हैं, जहां लोक जनमानस बड़ी श्रद्धा के साथ उनकी पूजा करता है और उन्हें मनौती पूरी करने पर धन्यवाद देने आता है।